नमस्ते मैं गिता क्रुप आपको आज यह टेबल मत बनाना बताऊंगी आप ऐसे डोर मेट भी बना सकते हैं हमने यह बनाया हुग इसके सैड में अच्छे से फ्रिल्घ। सा रखी हैं हमने यह फोर कलॉथ ले रूर कलर से अब बो नहीं बना सकते हैं हम सबसे पहले यह पेपर लेंगे इसको फोल्ड करेंगे अशर यह हमने इसको की ऑ कि फिर से फॉल्ड करेंगे इसे एक बार से कि और एक बार फिर से फोल्ड करेंगे ऑसे तो हम इसको हाट शेप देंगे अब इतने में हमें ये इसको हाट शेप देनी है ऐसी sheep में हम इसी cut करेंगे तो यह heart blob बन जाएगा अभी हम इसको cut कर देते हैं यह हमने cut कर दिया है इसको हम खूलते हैं यह हमारे four hearts बन जाएंगे सब आ हमारे equal equal हो गये हैं आप अभी हम इसमेants बना देते हैं जैसे हम इसमें pumps बना रहे हैं सेम सेमें क्लोथ में भी राइनज बनाएंगेrico इसे हमारे फोर हार्ट बन जाएंगे हम अलगलग clothes इसमें लगा सकते हैं इनकी लेंद और मिलाईंट आ। इंचे अदर से भी यह क्लोथ कट करेंगे आप कोई भी वैसे ठीक जो आपके पास मोटा कपड़ा हो आप वो यूज कर सकते हैं हम इसके लिए बैट्षिट यूज कर रहे हैं अब इस पर सेम ऐसे निशान लगा लिए हैं अभी आम इसको कट करेंगे इसको कट करेंगे और फिर इसके बीच में निशान लगाएंगे जैसे हमने पिपर पर निशान लगाए थे फोर हार्ट शेप बन जाएंगे हमने निशान लगा दिये हैं बीच में हमारे फोर हार्ट बन गए हैं अभी हमने इसके लिए ये फाइफ क्लोथ लिए हैं इनके स्ट्राइप्स मारी सेम है30 हं आज इन हाफ इंच सभी की हमारी विड थे यह यह सेम रहेगी कि अब हम इसको स्ट्राइप को पराना स्टार्ट करते हैं इस तरह से से फोल्ड करते हो जाना है अब यह नहीं इसको बनाते हैं सिलाई लगाएंगे और इसको फोल्ड करेंगे ऐसे करके यह हमें टोटल यह फोर स्ट्राइप्स चाहिए एक फ्लावर बाने के लिए एक स्ट्राइप्स की लेंथ है हमारी 14 तो एक हम 14 की लेंगे तो ऐसी ऐसी हमें चाह die परются फोर के चाहिए फोर्स ट्राइप्स हमें गरीं चाहिए, फौर स्ट्राइप सही यह रेड चाहिए इस तरह से फर में जरूर यह बन जाएगा अब यह हमने बना दिये stripes हमारी ऐसे यह वाइट वाली बनाई हुई है white and black अब यह मैं इसको बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने जो लाइन्स लगाई हुई है इसमें हमें यह white and black लगानी है इदर से रखेंगे इसके उपर और इसको शिलना स्टार्ट करते हैं कि हमारे डिमेड लाइन नहीं होने चींड लाइन इसलिए लगाई है ताकि हमारी जूपर हम स्ट्राइप लगाएंगे एकदम मीडल में लगे इसे हमारे फोर पार्ट बन जाएंगे अलग और फिर में में डिजाइन बनाएंगे यह हमने एक पट्टे लगा दिये है इसमें ऐसे हम दूसरी वाली स्ट्राइप से रखेंगे इसकी ज़द की सेड़ यहां पर इसको रखते हैं और इसको सिल्के लेके आते हैं भी हमने यह लगा दिया इस पर ऐसे करके हमारे फोर हार्ट बन गए हैं अभी हमें हार्ट पर लगाते हैं एक हार्ट लेंगे हम और इस पर सैड़ सैड़ से हमें यह लगाना है हमें थोड़ा नेची देखते हुए लगाना है इसको कि हमारी बहार ना निकल जाए हमें इसके उपर ही लगाना है हमें थोड़ा साइड से ठुटु सेंटीमेटर छोड़ते हुए जाना है हुए लगाना है कि अब यह से हम दीरे दीरे सिलाह लेते हुए जाएंगे बार बार हमेंसे घुमाना पड़ता है ताकि अच्छी शेप आजाए हमारी अब यहां तक इसको लेके आएंगे और फिशे थोड़ा साइस को कर देते हैं भी इसको कट कर देते हैं अब यहां तक इसको लेके आएंगे हमारा यह एक स्ट्राइब से लग गई है अब दूसरी हमें इस पर निशान भी लगा सकते हैं अगर आपको थड़ा मुश्किल लगे तो इस पर ऐसे करके निशान लगा सकते हैं और उसी लाइन से हम फिर से फ्रील से लगाएंगे ना लाइन से हमने इस पर लाइन से लगा दी है अभी हम इस पर फिर से फ्रील से लगाते हैं इसको इधर से रखते हो जाएंगे ऐसे करके और इसको भी हम ऐसे करते हो जाएंगे और इसको सिल्की लाइंगे भी अब इसको यहाँ पर रखते हैं और सिलना स्टार्ट करते हैं हमें लाइन से लेकर जाना है और bı mejorैं लाएंगे डाना हा है जाएंगे क्या किए क्या में बयाखते हैं भी हो ऑना है अक्या में बया आएंगे गILL जाएंगे क्योंनाbits सब्सक्राइबन ना इसमें लगा सकती है अगर कम लगा ना चाहिए तो आपकंने क्लाइबनने लगा सकते हैं इसमें आप कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास कपड़ा सूट में से बच जाता है उनको आप यूज़ कर सकते हैं इसको बनाने के लिए यह हमारे बैक से ऐसे दिखाए दे रहा भी यह हमने साइड साइड से थोड़ सा क्लॉज छोड़ा हुआ है अब यह हमारी सेक्रिंड स्ट्राइप्स होगी इसको हमने कट कर दिया भी अभी फिर हमारी थर्ड स्ट्राइप्स आएगी ऐसे हम इस पर निशान लगाएंगे और इसी निशान से हमें थर्ड वाले स्ट्राइप्स लगाने इस तरह से हमें यह पुरा रेड वाला कम्प्रीट करना अभी हम ग्रीन वाला स्टार्ट करते हैं ग्रीन वाला हमें इधर से लगाते हुए जाना है और यह ऐसे करके हमारा यहां तक लग जाएगा अभी हमने यह लगा दिया गरीन वाला फर्स्ट ट्राइप्स हमारी लग गई है अभी सेकंड वाली लगाएंगे हम या तो आप निशान लगा सकते हैं या फिर आप वैसे भी लगाते लगाते पसले लगता हमें कहां से कहां तक लगाना है हमने second stripes भी लगा दी है यह हमारे third stripes लगा दी है अभी हमने अभी next वाइल लगाएंगे अभी हमारा ऐसा हो गया भी पूरे को हम complete करते हैं हमने यह बना दिया है हमारा यह table mat बनके ready हो गया है इसमें हमने four color यूज़ के हुए है यह हमारी अच्छे shape आ गया है इसमें अच्छा लगा तो please subscribe कीजिए, like कीजिए, thank you